नमस्ते दोस्तों, के Home's Cooking में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में हम गांव के तरीके से लौकी का रायता बनाने वाले हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। लौकी का रायता बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक लौकी ली है। लौकी को हम दो भागों में काट लेंगे। तो आधी लौकी हम ले लेते हैं जितने का हमें रायता बनाना है। अब हम छिल्ली की सहायता से लौकी के छिलके को अलग कर देंगे। लौकी को हमने छील लिया है। अब हम नाइफ की सहायता से इस तरीके से काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें लौकी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो इस तरीके से हम लौकी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अगर आप लौकी को काटना नहीं चाहते हैं तो कद्दूकस कर लें। तो इस तरीके से हम सारी लौकी को काट लेंगे। यहाँ पे हमने लौकी को काट लिया है। अब हमने कढ़ाई में पानी ले लिया है। अब हम लौकी को एक से दो बार धो लेंगे ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। तो यहाँ पे हमने लौकी को धो लिया है और हमने पानी डाल दिया है। अब हम उबलने के लिए रख देंगे। लौकी को हमें पंद्रह मिनट के लिए तेज़ आंच पर उबाल लेना है। तो हम अभी ढक कर रख देते हैं ताकि उबाल आ जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, उबाल आ गया है और लौकी है वो पकने लगी है। लौकी को हम पंद्रह मिनट के लिए पका लेंगे तेज़ आंच पर। अब हम ढक्कन से ढक्कन नहीं रखेंगे, ऐसे ही पकाएंगे लौकी को ताकि अच्छे से पक जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने 400 ग्राम दही लिया है। दही को हम करछली की सहायता से इस तरीके से चला देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे। यहाँ पे हमने दही में पानी डाल के इस तरीके से पतला कर लिया है और कढ़ाई में रख लिया है। तो यहाँ पे हमने फ्रेंड्स रही ली है। रही से इस तरीके से हम चलाते जाएंगे ताकि मट्ठा बन के तैयार हो जाए और थोड़ा पानी डाल देंगे। हमें लगातार चलाते रहना है दस मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मट्ठा बन के तैयार हो गया है। पंद्रह मिनट हो गए हैं। यहाँ पे हम लौकी को चेक कर लेते हैं। तो लौकी उबल के तैयार हो गई है। अब हम लौकी को एक प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं लौकी परफेक्ट उबल गई है। पाँच मिनट के लिए हम ठंडा होने देंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इस तरीके से सारी लौकी का पानी निचोड़ देंगे। इस तरीके से हमने सारी लौकी का पानी निचोड़ दिया है और प्लेट में रख दिया है। तो यहाँ पे मट्ठा में हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे, आधा चम्मच काला नमक डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आधा चम्मच काला भुना जीरा पाउडर डालेंगे, मिक्स कर देंगे। उसके बाद आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, मिक्स कर देते हैं। गैस पे कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम सरसों का तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद एक चम्मच जीरा डाल देंगे, वन फोर टी स्पून राई डाल देंगे, वन फोर टी स्पून हींग डाल देंगे। हींग आपको ज़रूर डालना है। कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। एक मिनट के लिए भुनने देंगे। एक मिनट हो गया है। उसके बाद हम उबली हुई लौकी डाल देंगे। लौकी को हम इस तरीके से मिक्स कर देंगे एक मिनट के लिए।
तो फ्रेंड्स, जिस तरीके से हम आपको लौकी का रायता बता रहे हैं, उस तरीके से आप ज़रूर बनाना। आधा चम्मच मिर्च पाउडर डाल देंगे, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। मिर्च और हल्दी को मिक्स कर देंगे। हम लौकी में नमक नहीं डालेंगे क्योंकि हमने पहले ही मट्ठा में मसाला हमने पहले ही ऐड कर दिया है। तो आधा मिनट के लिए इस तरीके से चला देंगे। आधा मिनट हो गया है तो अब हम लौकी को ठंडा होने के लिए रख देंगे। लौकी ठंडी हो गई है। अब हम मट्ठा रखा था जो उसमें लौकी को डाल देंगे। याद रखना है फ्रेंड्स, लौकी को ठंडा हो जाना चाहिए, नहीं तो फ्रेंड्स जो मट्ठा है वो फट जाएगा। तो इस तरीके से हमने लौकी को डाल दिया है। अब हम मिक्स कर देंगे एक मिनट के लिए। फ्रेंड्स, हमने एक मिनट के लिए मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं रायता का कितना परफेक्ट कलर आया है। रायता में हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अगर आप धनिया नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं डालें, लेकिन हमने धनिया डाल दिया है, इससे टेस्ट और अच्छा आएगा। तो इसे आप पूरी, पराठा, चावल, चपाती के साथ खा सकते हैं। जैसा आपको पसंद हो आप ऐसा खाइए। मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स, आज की रायता की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल के Home's Cooking को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।